Hello friends, welcome to Ali Veterinary Wisdom. दोस्तों, मैंने पिछले आ, साल एक प्रेजेंटेशन बनाई थी जिसमें काऊ की जो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट है उनके बारे में बात की थी। वो लो या मॉडरेट जो मिल्क प्रोड्यूस करती हैं उन काउज़ के बारे में वो न्यूट्रिशन रिकमेंडेशन थी। लेकिन जब गाय का प्रोडक्शन बढ़ता है और वो हाई यील्डिंग काउज़ कहलाने लगती हैं, जो 50 लीटर, 60 लीटर, 70 लीटर, 75 लीटर इतना दूध देती हैं, तो उनके कुछ जो न्यूट्रिशन होता है उसमें कुछ हमें चेंजेस लाने पड़ते हैं उस प्रोडक्शन को सस्टेन करने के लिए। जो ये एनिमल बने हैं, जो काउज़ बनी हैं, जो इनका जेनेटिक सिलेक्शन हुआ है, ये बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन के लिए इन्हें सेलेक्ट किया गया है और ये उस पर खरी भी उतरती हैं। मतलब उस प्रोडक्शन को करने के लिए ये बनी हुई हैं, बहुत स्टर्डी होती हैं उस हिसाब से। लेकिन ज़रूरत क्या होती है कि इन्हें प्रॉपर उस टाइप का मैनेजमेंट, खासकर न्यूट्रिशन मैनेजमेंट इन्हें दिया जाए। अगर जैसी ज़रूरत है इन्हें, जिस हिसाब से जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट अगर इन्हें सब वो प्रोवाइड किया जाएगा तो ये बहुत अच्छा प्रोड्यूस करती हैं और ये काफ़ी प्रॉफिटेबल होती हैं। तो ये क्यों प्रॉफिटेबल होती हैं? क्योंकि इनकी जो मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट होती है वो कम होती है और इनका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है। तो इस वाली वीडियो में उससे बिल्कुल इसे कंपेयर ना करें। इसमें जो जो इसके प्रिंसिपल्स बताए गए हैं, जो कैलकुलेशन बताई गई है, उसे आप फॉलो करें, क्योंकि इसमें सप्लीमेंट्स का बहुत रोल होता है। तो काऊ की जो Feeding होती है वो किस चीज़ पे डिपेंड करती है? वो इस चीज़ पे डिपेंड करती है कि वो अपनी लैक्टेशन के किस स्टेज में है और कितना क्वांटिटी ऑफ मिल्क वो प्रोड्यूस कर रही है। स्टेज वाइज Feeding काउज़ की जो होती है उसकी स्टेज के अकॉर्डिंग, उसे हम फेज़ Feeding भी कहते हैं। जैसे poultry में होता है, poultry में आपने देखा होगा जो ब्रॉयलर फार्मिंग होती है उसके अंदर तीन तरीके के जो दाने आते हैं। एक तो प्री स्टार्टर होता है, एक स्टार्टर होता है और एक फिनिशर होता है। तो ये अलग-अलग ग्रोथ को सस्टेन करते हैं और एक ऑप्टिमम मतलब प्राइसेस में, ऑप्टिमम कॉस्ट में उस मुर्गे को तैयार कर देते हैं। इसी तरीके से फेज़ Feeding अब का जो कंसेप्ट है हाई यील्डिंग काउज़ में यूज़ होता है। मिल्क चाहे वो लो यील्डिंग काउ प्रोड्यूस करे, दस आठ दस लीटर देने वाली गाय प्रोड्यूस करे, या फिर पचास से साठ लीटर दे, दूध देने वाली गाय प्रोड्यूस करे, वो एक सही रहता है, उसका कंपोजिशन ऑलमोस्ट सेम रहता है। उसके अंदर फ़ैट होता है साढ़े तीन से पाँच परसेंट तक, तीन से चार परसेंट प्रोटीन होता है, इसी तरीके से साढ़े चार से पाँच परसेंट लैक्टोज़ होती है और विटामिन मिनरल्स होते हैं और वो सस्पेंडेड रहते हैं या सोल्यूबलाइज रहते हैं उस वाटर के अंदर। तो कंपोजिशन जो काउ मिल्क का रहता है, लेकिन ये थोड़ा सा मतलब डिपेंड करता है ब्रीड के ऊपर, एनिमल की डाइट के ऊपर और स्टेज ऑफ लैक्टेशन के ऊपर। तो ब्रीड बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। जैसे एच एफ को हम लें तो एच एफ के अंदर जो फैट है वो लगभग 3.5% के लगभग काउंट किया जाता है। अगर हम जर्सी की बात करें तो जर्सी के अंदर 5% तक फैट चला जाता है। तो ये जो दो चीज़ें मतलब आ, मतलब ब्रीड का जो डिफरेंस होता है इसी के अंदर फिर डाइट भी मैटर करती है, क्योंकि अगर एच एफ को देखें तो वो ढाई परसेंट तक भी कभी कभी फैट चला जाता है, तीन ढाई से तीन के बीच में रहता है। तो डाइट एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होती है जो कि कॉम्पोजिशन ऑफ मिल्क को काफ़ी हद तक इन्फ्लुएंस करती है। अगर हम मिल्क यील्ड के चेंजेस को देखें जो मिल्क फैट और मिल्क प्रोटीन में आते हैं during the different phases of the production, तो इस ग्राफ में हम देख सकते हैं यहाँ पर हमने दिखाया है ये मंथ है, यहाँ पर वन टू से लेके ट्वेल्व मंथ तक का पीरियड है ये। इधर फैट और प्रोटीन की परसेंटेज दी गई है तीन से लेके पाँच तक, और इधर मिल्क यील्ड को दर्शाया गया है। अगर मिल्क यील्ड यहाँ पर पचास तक है तो क्या होता है कि जो अर्ली लैक्टेशन का फेज़ होता है जो एक से चार महीने तक चलता है, इसमें दूध धीरे धीरे बढ़ता है, अपना पीक पर पहुंचता है और फिर धीरे धीरे नीचे आने लगता है। सेकंड फेज़ में जो सेकंड लैक्टेशन का स्टेज होती है उसमें नीचे आता है और थर्ड में बिल्कुल नीचे चला जाता है, और जो लास्ट फेज़ होता है इसका ड्राई पीरियड जिसे कहते हैं उसमें कोई दूध प्रोड्यूस नहीं होता। फैट कोलेस्ट्रम में और अगर देखें तो प्रोटीन कोलेस्ट्रम में बहुत ज़्यादा हाई होता है, लेकिन वो अचानक मतलब जल्दी से इमीडिएटली नीचे आ जाता है और फिर जब पहला फेज़ निकल जाता है अर्ली लैक्टेशन का, उसके बाद धीरे धीरे ये बढ़ना शुरू करता है जब मिल्क का प्रोडक्शन डाउन होता है। तो ये तीन फेजेज़ होते हैं। पहले फेज़ में बॉडी वेट का लॉस होता है, बॉडी वेट का वो लूज़ करती है मिल्क प्रोडक्शन के लिए, वो मिल्क प्रोडक्शन की फॉर्म में निकलता है। दूसरे फेज़ में बॉडी वेट कांस्टेंट हो जाता है और तीसरे फेज़ में अगर Feeding सही हो रही है तो वो बॉडी रिजर्व्स को रीगेन करते हैं एनिमल्स। तो ये एक मोटी मोटी इसका जो पूरी फिजियोलॉजी है वो यहाँ पर हो जाती है। उसके बाद जो इसके कंपोनेंट्स होते हैं वो कैसे इन्फ्लुएंस होते हैं डाइट से। दो एक दो तीन इसमें मेजर फैक्टर कंपोनेंट्स होते हैं। एक तो फैट होता है। तो फैट की सिंथेसिस कैसे होती है? फैट की सिंथेसिस होती है जो एसीटेट होते हैं और बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट हैं, ये वी एफ ए हैं, वोलेटाइल फैटी एसिड्स। ये र्यूमन के अंदर बनते हैं मैं और उसके बाद ब्लड के अंदर एंटर करते हैं और मेमोरी सेल्स के अंदर पहुंचकर ये मिल्क फैट को बनाते हैं। तो ये जो मेमोरी ग्लैंड के अंदर डीनोवो फैट सिंथेसिस होती है उसका जो रॉ मटेरियल होता है वो र्यूमन से आता है। ये एसीटेट और बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट रफेज डाइट से बनते हैं। जो भी हम बॉडी को रफेज डाइट देते हैं साइलेज की फॉर्म में या फिर ग्रीन फॉडर की फॉर्म में, तो वो एसीटेट और बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट बनाते हैं।
तो 60 परसेंट जो फैट होता है मिल्क का वो इसी तरीके से बनता है। तो यहाँ पर डाइट की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है और साथ साथ बफरिंग पोटेंशियल, क्योंकि आ, हमें हाई ग्रेन डाइट भी देनी है प्रोडक्शन को सस्टेन करने के लिए। तो high grain diet acid acidy acidic environment बनाती है जिसमें फाइबर डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया मर जाते हैं और एसीटेट ब्यूटाइ हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट का आ, जो प्रोडक्शन है वो डाउन हो जाता है और फैट उससे गिरने लगता है। पूरी की पूरी र्यूमन की जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो इन्फ्लुएंस होता है। दूसरा जो 40 परसेंट फैट होता है वो आता है नेफा से। नेफा में पिछली प्रेजेंटेशन में कीटोसिस वाली प्रेजेंटेशन में बता चुका हूँ कि क्या होता है। ये नॉन एस्ट्रीफाइड फैटी एसिड होता है, ये या तो बॉडी के फैट से निकलता है या फिर जो आप बाईपास फैट देते हैं उससे ब्लड के अंदर डायरेक्ट एंटर करता है। ये मेमोरी ग्लैंड में जाता है और सीधा मिल्क फैट का पार्ट बन जाता है। तो 60 परसेंट डिपेंड करता है रफेज डाइट के ऊपर और 40 परसेंट डिपेंड करता है आपका जो फैट आप मतलब बॉडी अपना मोबिलाइज़ कर रही है उसके ऊपर और जो फैट आप बाईपास फैट की उसमें देते हैं। तो ये फ़ैट वाली जो प्रेजेंटेशन मैंने बनाई थी बाईपास फैट वाली, उसमें भी आप इसके डिटेल देख सकते हैं। लेकिन एक बात इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि बाईपास फैट हमेशा देने से फ़ैट बढ़ जाए ये ज़रूरी नहीं है। वो इसी वजह से ज़रूरी नहीं है कि अगर रफेज प्रॉपर नहीं है और ये वाले उसमें नहीं मिल पा रहे हैं एसीटेट बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट, तो फैट वहाँ पर डाउन मतलब चला जाता है। दूसरा कंपोनेंट होता है लैक्टोज़। अब लैक्टोज़ क्या है? लैक्टोज़ ग्लूकोज से बनती है। अब अगर हम देखें तो डायरेक्टली ग्लूकोज एब्जॉर्ब नहीं होती है काउज़ के अंदर। काउज़ के अंदर क्या एब्जॉर्ब होता है? प्रोपियोनेट एब्जॉर्ब होता है। प्रोपियोनेट ग्लूकोजेनिक प्रिकर्सर होता है। ये एब्जॉर्ब होके लीवर के अंदर जाता है और लीवर के अंदर जाके ये ग्लूकोज बनाता है। तो ये प्रोपियोनेट किससे बनता है? जो हाई ग्रेन डाइट होती है या कंसनट्रेट डाइट होती है, वो क्या करती है? प्रोपियोनेट बनाती है और प्रोपियोनेट लीवर में जाके ग्लूकोज बनाता है। तो सर्कुलेटिंग ग्लूकोज ब्लड के अंदर से मेमोरी ग्लैंड में जाता है और मेमोरी ग्लैंड से मेमोरी सेल्स इसे ले लेती हैं और लैक्टोज़ बनाती हैं। तो जो लैक्टोज़ है अपने आप में वो आ, क्या है? वो मिल्क शुगर है। तो मिल्क शुगर का मतलब ये है कि ये जो ये काफ होता है, काफ के लिए एनर्जी का काम करती है लैक्टोज़, तो उसे ज़रूरत होती है। लेकिन इसका मिल्क में क्या फंक्शन होता है कि इसका ऑस्मोटिक इफ़ेक्ट होता है। ऑस्मोटिक इफ़ेक्ट का मतलब ये है कि ये मिल्क की जो सेल होती हैं, मेमोरी सेल्स, वो लैक्टोज़ बनाती हैं और लैक्टोज़ यहाँ आके जमा हो जाती है। अब जब लैक्टोज़ यहाँ आके जमा होती है तो एक कंसंट्रेशन ग्रेडियंट बनता है, एक ऑस्मोटिक इफेक्ट इसका बनता है। तो इससे इसे न्यूट्रलाइज करने के लिए अपने अंदर पानी खींचती है बाहर से। तो मिल्क का जो पानी आता है वो लैक्टोज़ की वजह से होता है। तो लैक्टोज़ क्या करती है, ये मिल्क के वॉल्यूम को डिसाइड करती है। जितनी ज़्यादा लैक्टोज़ होगी उतना ज़्यादा अमाउंट मिल्क का बनेगा, मतलब मिल्क उतना ही ज़्यादा बनेगा।
तो जो लैक्टोज़ और वाटर का जो रेशो होता है, इस वजह से वो जो रेशो होता है वो मेंटेन रहता है नॉर्मल कंडीशन में। अगर इन्फेक्शन, मैस्टाइटिस वगैरह हो गया तो ये सेल्स वगैरह टूट जाती हैं इन्फेक्शन की वजह से और पानी वैसे ही अंदर आने लगता है, जिसकी वजह से वो दूध बहुत पतला हो जाता है, उसके अंदर खून भी कभी कभार देखने को मिलता है। आ, तो उस वजह से क्या होता है कि वो दूध पतला हो जाता है। अदरवाइज़ अगर नॉर्मल है कंडीशन तो लैक्टोज़ और वाटर का जो कंटेंट है वो बिल्कुल कांस्टेंट रहता है पर्टिकुलर कंडीशन में। तो जितनी लैक्टोज़ बढ़ती चली जाएगी उतना ज़्यादा पानी अंदर आएगा, जितना ज़्यादा पानी अंदर आएगा वो उतना ज़्यादा दूध बनाएगा, तो अमाउंट ऑफ मिल्क वो बढ़ता चला जाता है। तो लैक्टोज़ की जो आ, मतलब मात्रा होती है, जो बनने की क्षमता होती है, वो शुरू का जो लैक्टेशन का पार्ट होता है ना, अर्ली लैक्टेशन, उसमें बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है सेल्स के अंदर कि वो बहुत ज़्यादा लैक्टोज़ बनाती हैं। जैसे जैसे आ, वो बीतता जाता है समय तो लैक्टोज़ का बनना कम होता चला जाता है, सेल्स अपने आप ही उसे कम बनाने लगती हैं, क्योंकि बछड़े को धीरे धीरे बछड़ा बड़ा होने लगता है, उसे लैक्टोज़ की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं रह जाती है। तो लैक्टोज़ का जो प्रोडक्शन होता है वो डिपेंड करता है सप्लाई ऑफ ग्लूकोज प्रिकर्सर पे। तो ग्लूकोज जितना आप ग्रेन देंगे उससे प्रोपियोनेट बनेगा, प्रोपियोनेट से ग्लूकोज, ग्लूकोज से लैक्टोज, उससे फिर अमाउंट ऑफ मिल्क डिसाइड होगा। तो ये लैक्टोज़ की इंपॉर्टेंस है। इसी तरीके से प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस में अमाइनो एसिड्स होते हैं बेसिकली जो काउ को रिक्वायर होते हैं। तो प्रोटीन जो है उसका बेसिकली ऐसा खास मतलब डायरेक्ट सिग्निफिकेंस नहीं है, लेकिन क्योंकि वो अमाइनो एसिड्स होते हैं उस वजह से प्रोटीन एनिमल की डाइट में रिक्वायर्ड होता है। तो ये जाके केजीन बनाता है, जो मिल्क का प्रोटीन होता है, उससे नॉन केजीन वे प्रोटीन्स भी बनते हैं। तो तो हमें बेसिकली अमाइनो एसिड एनिमल को प्रोवाइड कराने होते हैं उससे। और प्रोटीन क्या मेन पार्ट होता है, एसएनएफ का मेन पार्ट जो होता है वो प्रोटीन होता है। तो एनर्जी और विटामिन, प्रोटीन, मिनरल्स, इन सब की रिक्वायरमेंट हमने अपने कैटल में देखी। इसके बाद आप ये वाला ग्राफ अगर देखें, इसमें हीफर है आपकी पंद्रह मंथ की, इसे प्रेग्नेंट कराया जाता है पंद्रह मंथ पे। चौबीस मंथ पे जाके ये काविंग करती है, दो सौ अस्सी दिन बाद काविंग हो जाती है, उसके बाद ये लैक्टेशन में आ जाती है। पिचासी दिन का गैप दिया जाता है जिसे सर्विस पीरियड कहा जाता है। सर्विस पीरियड के बाद उसे दोबारा प्रेग्नेंट करा दिया जाता है दो सौ अस्सी दिन बाद। यहाँ पे साठ दिन का इसे ड्राई पीरियड देते हैं ताकि मेमोरी रीजनरेशन हो जाए मेमोरी सेल्स का। उसके बाद फिर तो ये प्रेग्नेंट, नॉन प्रेग्नेंट और lactating, non lactating, lactation dry का वो साइकिल चलता रहता है। अगर ये नहीं चले, मतलब इसमें कम ज़्यादा अगर ये होने लगे तो एनिमल की प्रोडक्टिविटी उससे डाउन होती चली जाती है। तो वो कब होती है, मतलब ये साइकिल कब टूटती है, जब आप उसे प्रॉपर न्यूट्रिशन, प्रॉपर मैनेजमेंट उसका नहीं रखते हैं और वो एनिमल मतलब फर्टिलिटी उसकी डाउन हो जाती है, वो कंसीव नहीं कर पाता है। तो अगर बार बार वो काविंग में नहीं आएगा तो वो फिर आ, इतना प्रोडक्टिव नहीं रहेगा और प्रॉफिटेबिलिटी भी उसकी कम रहेगी। तो न्यूट्रिशन इस वजह से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे हालांकि हम 50 केजी पर लीटर की प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, लेकिन हमेशा 50 तो नहीं रहता है, कभी 45 भी होता है, कभी 55 होगा, 60 होगा, 70 होगा। तो सब में सबके लिए कुछ फैक्ट्स जब आप उसे कैलकुलेट करें तो कुछ फैक्ट्स आपके दिमाग में होने चाहिए, उसके बारे में हम यहाँ पर देख लेते हैं। जो लो प्रोड्यूसर एनिमल होते हैं वो जल्दी पीक पकड़ते हैं, जो पीक प्रोडक्शन होता है वो जल्दी पीक पे आते हैं, लेकिन जो हाई प्रोड्यूसर एनिमल्स होते हैं वो उन्हें पीक पे आने में थोड़ा सा टाइम लगता है। दूसरी चीज़ ये है कि एक के जी अगर इंक्रीज़ होता है पीक मिल्क यील्ड में तो वो 200 के जी में ट्रांसलेट होता है टोटल लैक्टेशन में। अगर आपकी गाय मान लो 50 लीटर पीक प्रोडक्शन कर रही है तो वो लगभग 12,000 लीटर दूध, दस हज़ार लीटर दूध प्रोड्यूस करेगी। अगर वही इक्यावन या पचपन लीटर करने लगती है तो वो फिर ग्यारह हज़ार लीटर दूध प्रोड्यूस करेगी। तो इसी तरीके से हम अगर उसको पीक प्रोडक्शन को बढ़ा दें तो टोटल लैक्टेशन को उसका उस पर काफ़ी असर पड़ता है। इसके बाद आती है परसिस्टेंस। परसिस्टेंस क्या है? परसिस्टेंस बेसिकली डिक्लाइन है कि किस रेट से पीक प्रोडक्शन पे आने के बाद एनिमल डाउन जाता है, मतलब उसका प्रोडक्शन किस रेट से कम हो रहा है। तो महीने में चार से पाँच परसेंट का जो डिक्लाइन है एच एफ के अंदर वो मतलब नॉर्मल होता है। तो ये एनिमल इसी तरीके से इनका जेनेटिक सिलेक्शन हुआ है कि ये बहुत ज़्यादा इनके अंदर परसिस्टेंसी होती है, अपना प्रोडक्शन जल्दी से नीचे नहीं जाने देते हैं। लेकिन अगर आप उन्हें फीड नहीं देंगे, उन्हें प्रॉपर केयर नहीं करेंगे, उन्हें वो सप्लीमेंट्स नहीं देंगे जिनकी उन्हें ज़रूरत है, तो ये नीचे बहुत तेज़ी से फिर गिरते हैं। अगर चार से पाँच परसेंट से ज़्यादा डिक्लाइन हो रहा है पर मंथ तो इसका मतलब वहाँ पर कुछ आपके मैनेजमेंट में कोई कमी है। तो ये जेनेटिकली बहुत साउंड होते हैं, इनका जीनोटाइप बहुत साउंड होता है परसिस्टेंसी को लेके। फिर एक चीज़ आती है, क्योंकि अपना बॉडी वेट लूज़ करते हैं, इनके अंदर बहुत अच्छी कैपेसिटी होती है अपने प्रोडक्शन को सस्टेन करने के लिए, अपना बॉडी वेट लूज़ करते हैं। तो एक के जी अगर बॉडी वेट इक्विवेलेंट होता है 28 मेगाजूल एनर्जी के, जिसका मतलब है लगभग 2.3 के जी ग्रेन, मक्का या गेहूं के इक्विवेलेंट या कंसनट्रेट के इक्विवेलेंट। तो इतना एक किलो जो वेट लूज़ होता है वो two point three K G grain के इक्विवेलेंट मतलब एनर्जी प्रोवाइड करता है। कुछ हाई यील्डिंग काउज ऐसी भी होती हैं जो लगभग दो किलो तक अपना बॉडी वेट लूज़ कर देती हैं, तो इसका मतलब वो लगभग साढ़े चार किलो ग्रेन के बराबर एनर्जी को रिलीज़ करती हैं। तो इसका फ़ायदा ये है, एनर्जी जो बॉडी वेट लूज़ होता है उसे पता अगर हमें पता रहेगा तो जब हम कैलकुलेट करेंगे अपना फीड को, उसके न्यूट्रिएंट्स को, तो हम इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट को घटा देते हैं।
क्योंकि शुरू में बॉडी निगेटिव मतलब निगेटिव एनर्जी में रहती है। जो शुरू का जो अर्ली लैक्टेटिंग फेज़ रहता है, इसमें अंदर निगेटिव एनर्जी बैलेंस रहता है। तो उस नेगेटिव एनर्जी बैलेंस को हम अपने यूटिलाइज़ कर सकते हैं फीड फॉर्मुलेशन में। तो ये जो मोबिलाइजेशन होता है बॉडी एनर्जी का मिल्क प्रोडक्शन के लिए, ये मॉडर्न काउज़ का हॉलमार्क है। मतलब इसी के लिए ये मॉडर्न काउज़ जानी जाती हैं, क्योंकि अपने बॉडी वेट को लूज़ करती हैं प्रोडक्शन को सस्टेन करने के लिए। लेकिन ये नहीं है कि हम उनका बॉडी वेट वो फिर दोबारा से रीगेन ना करें या उन्हें ख़राब टाइप का दाना खिलाएं या चारा खिलाएं। अगर उन्होंने एक बार लूज़ कर दिया फिर तो वो बेकार ही हो जाएंगे अगर हम उनसे दोबारा रीगेन नहीं करेंगे। तो हमारी कोशिश ये रहती है कि वो कम से कम नेगेटिव एनर्जी में जाएं और जब चली जाएं तो उसके बाद वो दोबारा बॉडी वेट को गेन भी करें। जैसा यहाँ पे दिख रहा है कि धीरे धीरे यहाँ से थर्ड फेज़ में ये फिर गेन कर लेती है। तो अगली प्रेगनेंसी, अगली काविंग से पहले इसे हम एक उस वाली स्टेज पे ले आते हैं जो प्री काविंग स्टेज होती है, मतलब बॉडी वेट के हिसाब से। तो ये चार तरीके के फेज़ होते हैं। पहला फेज़ जिसमें बॉडी वेट लूज़ करते लूज़ करता है एनिमल, दूसरे फेज़ में बॉडी वेट स्टेबल हो जाता है, तीसरे फेज़ में रीगेन करते हैं और चौथे फेज़ में मेमोरी की रिकवरी होती है, मतलब सेल्स रिन्यू होती हैं दोबारा से लैक्टेशन में आने के लिए। ये ड्राई पीरियड भी कहलाता है। इस दौरान वेट को ज़्यादा चेंज नहीं करना चाहिए, उसे नहीं छेड़ना चाहिए। ओवर कंडीशनिंग भी काउज़ की बहुत हार्मफुल रहती है। इसके बाद जब मिड लैक्टेशन में एनिमल पहुंचता है तो मिल्क प्रोडक्शन धीरे धीरे डिक्लाइन करता है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट कम होने लगती है, बॉडी वेट स्टेबलाइज हो जाता है और नेट एनर्जी पॉजिटिव हो जाती है। मतलब प्रोडक्शन में कम एनर्जी जा रही है लेकिन एनिमल के पास कुछ एनर्जी बची रहती है, तो उस टाइम वो बॉडी वेट गेन को आ, आ, करना शुरू करता है। फाइनल फेज़ क्या होता है, फिर उसके बाद लेट लैक्टेशन आती है और उस टाइम भी वेट गेन होता रहता है। तो फाइनल फेज़ क्या होता है उसके बाद, ड्राइंग ऑफ। तो एनिमल दूध देना जिसमें बंद कर देता है, उस टाइम वो हैवीली प्रेग्नेंट रहती है एनिमल हमारा और लैक्टेशन नहीं हो रही होती है, लेकिन बॉडी वेट इंक्रीज़ हो चुका होता है सब्सटैंशियली। तो उस टाइम बॉडी वेट को छेड़ना ज़्यादा हमें नहीं है, लेकिन वो पीरियड हमारा मेमोरी रिकवरी के लिए ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप उसे एनिमल को ड्राई ना करें और वो दोबारा काविंग में आ जाए, अगली लैक्टेशन में फिर वो दूध नहीं दे पाएगी। तो ये जो क्रिटिकल पीरियड होता है ये इसमें मेमोरी मेमोरी ग्लैंड की एपिथेलियम रीजनरेट होती है। इस पीरियड को इन्वोल्यूशन कहते हैं, इस मतलब प्रोसेस को। और लास्ट फेज़ में क्या होता है, रैपिड डिक्लाइन ऑफ लैक्टोज। जैसा मैंने पहले बताया था, लैक्टोज बननी बिल्कुल बंद हो जाती है और जब लैक्टोज बननी बंद हो जाएगी तो पानी नहीं आएगा, पानी नहीं आएगा तो दूध नहीं बनेगा।
अब यहाँ पर हम एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को देखेंगे। तो टोटल जो एनर्जी मेटाबॉलिक एनर्जी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, मतलब जो मेटाबोलाइजेबल एनर्जी रिक्वायरमेंट हैं लैक्टेटिंग डेयरी काउस की, वो हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे ऐड करके। मतलब जितनी भी उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स होती हैं, जैसे मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट है, मिल्क प्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट है, सबकी अलग अलग एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, एक्टिविटी की रिक्वायरमेंट है, प्रेगनेंसी की रिक्वायरमेंट है, तो इन सब रिक्वायरमेंट्स को हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ क्योंकि बॉडी वेट को भी अर्ली लैक्टेशन में एनिमल लूज़ करता है तो उसकी एनर्जी को हम वहाँ पर थोड़ा एडजस्ट करते हैं। अभी बताऊँगा किस तरीके से एडजस्ट होती है वो। तो क्योंकि बॉडी वेट लॉस हो रहे होते हैं वहाँ पर अर्ली लैक्टेशन में, तो ये जो बॉडी वेट लॉस हो रहा है ये पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट करता है एनर्जी अवेलेबिलिटी में। तो हम इतना मतलब जब रिक्वायरमेंट कैलकुलेट करते हैं तो बॉडी वेट लॉस को माइनस कर देते हैं। तो इस वजह से ज़रूरी होता है कि आपके यहाँ या तो आपको बॉडी कंडीशनिंग की बहुत ज़्यादा पहचान हो, या आपके यहाँ कोई ऐसा एक वेइंग स्केल हो, एक तराजू हो जिस पे एनिमल को आप डेली के डेली कुछ दिन तक आ, मतलब नापते रहें, उसका वज़न तोलते रहें, जिससे ये पता चलेगा कि एनिमल कितना वेट डेली लूज़ कर रहा है। उसी हिसाब से आपको वो एनर्जी जो उसका राशन है वो बनाने में हेल्प मिलती है। तो इन ये जितनी भी मतलब ऊपर रिक्वायरमेंट्स हैं, इसमें मिल्क प्रोडक्शन की जो रिक्वायरमेंट है वो सबसे ज़्यादा रहती है। मतलब 80 परसेंट तक जो रिक्वायरमेंट है एनर्जी की, that is required for the milk production. तो आ, लेकिन अब अलग अलग देख लेते हैं कि मेंटेनेंस मेटाबोलाइजेबल एनर्जी मेंटेनेंस के लिए कितनी चाहिए। अगर लगभग मान लीजिए अगर आपकी 500, साढ़े पाँच सौ या 600 किलो की गाय है तो उसमें चौदह मेगा कैलोरी एनर्जी तो आपको मेंटेनेंस के लिए चाहिए और अड़तालीस mega calorie energy fifty litre milk के लिए लगभग मिल्क प्रोडक्शन के लिए चाहिए। ये एक टेंटेटिव फिगर है, इसे कैलकुलेट कैसे करते हैं। अब मेंटेनेंस के लिए अगर हमें कैलकुलेट करना है तो वो एनिमल के बॉडी वेट के हिसाब से करेंगे। तो यहाँ पर इस इक्वेशन में जो डब्लू दिया है ये डब्लू एनिमल के बॉडी वेट के लिए है। अब मान लीजिए अगर आपकी गाय है वो 600 किलो की है तो उसे कैलकुलेट कैसे करेंगे, उसकी मेटाबॉलिक जो मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट है मेटाबोलाइजेबल एनर्जी की वो कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो इसे डिनोट करते हैं मेगा कैलोरी पर डे में। तो आपको क्या करना है कि एनिमल का वेट लेना है और इस फॉर्मूले में रखना है। तो इस फॉर्मूले में कैसे रखेंगे, तो आपके पास मोबाइल है, मोबाइल में आप अपना कैलकुलेटर खोलिए और उसका जो साइंटिफिक मोड है उसे ऑन करिए इसकी तरह, जैसे आपको यहाँ पर ये स्क्रीन पे दिख रहा है। आप 600 को तीन बार मल्टीप्लाई कीजिए, जो भी बॉडी वेट होगा उसे तीन बार मल्टीप्लाई कीजिए, जैसे 600 hundred into six hundred into six hundred, और उसकी जो वैल्यू आएगी वहाँ पर आ, इस वैल्यू को याद कर लीजिए या कहीं लिख लीजिए। इसके बाद स्क्वायर रूट ऑन कीजिए, मतलब स्क्वायर रूट को दबाइए, फिर वहाँ पर ये वैल्यू लिखिए आप।
और उसके बाद जो भी वैल्यू आएगी उसे कहीं नोट कर लें, दोबारा स्क्वायर रूट करें और फिर तो अब जो वैल्यू आएगी उसे पॉइंट वन टू फोर से मल्टीप्लाई करें और आपका ये आंसर यहाँ पर आ जाएगा। अब ये जो भी कुछ है, हमने तो यहाँ पे 600 किलो की गाय ली है, हो सकता है साढ़े पाँच सौ किलो की हो या 500 किलो की हो, तो उस हिसाब से आप उसकी मेंटेनेंस एनर्जी निकाल लेंगे कि कितनी इसे चाहिए। इसके बाद आता है मिल्क प्रोडक्शन। मिल्क प्रोडक्शन के लिए अगर एचएफ की बात करें तो लगभग 1.12 मेगा कैलोरी एनर्जी चाहिए होती है एक लीटर मिल्क के लिए। तो 50 लीटर के लिए आप 1.12 को 50 से मल्टीप्लाई कर दें, है ना, तो आपको मिल्क प्रोडक्शन के लिए एनर्जी मिल जाएगी। इसी तरीके से जर्सी में 1.4 होती है क्योंकि इसमें फ़ैट कंटेंट ज़्यादा होता है, तो उसमें मेटाबोलाइजेबल एनर्जी रिक्वायरमेंट ज़्यादा रहती है। एक्टिविटी की की अगर हम बात करें तो point two three nine mega calorie per kilometre walking के लिए एनर्जी चाहिए होती है। इसके बाद बॉडी वेट लॉस जो होता है, एक के जी जो वेट लाइव वेट होता है that provide around six point seven mega calorie of metabolizable energy. Pregnancy के लिए हम छः महीने के बाद से प्रेगनेंसी, जब छः महीने का प्रेग्नेंट एनिमल हो जाता है उसके बाद एक्स्ट्रा एनर्जी देनी शुरू करते हैं। छः महीने का प्रेग्नेंट है तो दो मेगा कैलोरी, सात महीने का है तो टू पॉइंट फोर, आठ महीने का तो थ्री पॉइंट सिक्स और नौ महीने का प्रेग्नेंट एनिमल है तो four point eight mega calorie extra energy हम उसे देते हैं। प्रोटीन रिक्वायरमेंट कैसे कैलकुलेट होती हैं? अब प्रोटीन में आ, प्रोटीन हम जो फीड में देते हैं वो तो क्रूड प्रोटीन की फॉर्म में होता है, ठीक है। अब जब क्रूड प्रोटीन एनिमल के अंदर जाता है वो डाइजेस्ट होता है र्यूमन के अंदर, दोबारा से बैक्टीरियल प्रोटीन बनता है जिसे माइक्रोबियल प्रोटीन कहते हैं, और वो माइक्रोबियल प्रोटीन फिर इंटेस्टाइन में जाता है और एनिमल के ब्लड में चला जाता है, वहाँ से अमाइनो एसिड्स। तो माइक्रोबियल प्रोटीन सफिशिएंट होता है अगर आपका एनिमल 12 लीटर तक मिल्क प्रोड्यूस कर रहा है एक दिन में। लेकिन उसके बाद अगर मिल्क प्रोड्यूस होता है तो कुछ प्रोटीन जो कि रूमेन के डाइजेशन से एस्केप कर जाता है रूमेन फर्मेंटेशन से, वो जो पहुँच वो जो पहुँचता है इंटेस्टाइन में वो भी कंट्रीब्यूट करता है मिल्क प्रोडक्शन के लिए। तो हमें ज़रूरी हो जाता है कि सिर्फ र्यूमन के डाइजेशन पे ना डिपेंड करें, बल्कि प्रोटीन हम एनिमल की इंटेस्टाइन तक किसी तरीके से पहुंचाएं। तो वो कैसे होता है? तो डेयरी काउज में क्या होता है कि ये दो तरीके से एक्सप्रेस होता है, एक तो डाइटरी क्रूड प्रोटीन और दूसरा होता है मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन। तो क्रूड प्रोटीन तो वही है जो डाइट में हम दे रहे हैं, मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन क्या है उसके लिए हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो दो तरीके का प्रोटीन होता है, एक तो र्यूमन डिग्रेडेबल प्रोटीन जिसे आरडीपी कहते हैं, जो र्यूमन में जाके डिग्रेड हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है, अमोनिया बनती है, अमोनिया से दोबारा प्रोटीन बनता है, वो माइक्रोबियल प्रोटीन कहलाता है। एक वो होता है जो र्यूमन के अंदर डिग्रेड नहीं होता, जिसे बाईपास प्रोटीन भी कहते हैं, इसे यूडीबीपी कहा जाता है, अनडिग्रेडेड डाइटरी प्रोटीन, या जो र्यूमन को बाईपास करके सीधा इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है बिना डाइजेस्ट हुए। तो मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन जो होता है वो वो प्रोटीन होता है जो इंटैक्ट पहुंचता है इंटेस्टाइन तक। अब आपने क्रूड प्रोटीन दिया एनिमल को, वो र्यूमन में गया, वहाँ डाइजेस्ट हुआ, अमोनिया बनी, अमोनिया से माइक्रोबियल प्रोटीन बना, बैक्टीरिया ने दोबारा प्रोटीन बनाया। वो बैक्टीरिया कहाँ जाएंगे प्रोटीन बना के, फिर वो इंटेस्टाइन में ही आने, इंटेस्टाइन में जाके वो डाइजेस्ट हो गया और मेटा मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन बन गया। दूसरा ये रहा कि क्रूड प्रोटीन गया आपका र्यूमन के अंदर, लेकिन वो र्यूमन के अंदर डाइजेस्ट नहीं हुआ, अनडिग अनडिग्रेडेड रहा, डाइजेस्ट नहीं हुआ, तो वो बाईपास कर गया र्यूमन को और वो प्रोटीन जो था वो इंटेस्टाइन में पहुंचा, वो भी मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन बन गया। अब जो रिक्वायरमेंट होती है अर्ली लैक्टेशन में, अगर आ, हम र्यूमन डिग्रेडेबल और अनडिग्रेडेबल प्रोटीन को पूरा मतलब बैलेंस कर लेते हैं तो लगभग 18 परसेंट तक प्रोटीन हमें अर्ली लैक्टेशन में हाई यील्डिंग काउस के चाहिए होता है। लेकिन क्योंकि मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन इतना हम नहीं मतलब अवेलेबल करा पाते, आगे हम देखेंगे, तो हम क्या करते हैं कि उसे एक्स्ट्रा बाईपास प्रोटीन देते हैं, उससे उसे आ, मतलब बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। तो जैसे जैसे लैक्टेशन या मिल्क प्रोडक्शन कम होता चला जाता है, वैसे वैसे रिक्वायरमेंट भी प्रोटीन की कम होती चली जाती है। तो ये वही डायग्राम है, ये र्यूमन है, उसके अंदर आपने डाइटरी प्रोटीन दिया या यूरिया एनपीएन दिया, तो वो क्या करता है, एक तो अनडिग्रेडेड प्रोटीन होता है जो डाइजेस्ट नहीं होता र्यूमन के अंदर, और एक डाइजेस्ट होता है और माइक्रोबियल प्रोटीन बना लेता है। तो माइक्रोबियल क्रूड प्रोटीन और अनडाइजेस्टेबल या बाईपास प्रोटीन ये जाते हैं और मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन ये बना लेते हैं। अब कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो जो मेंटेनेंस के लिए मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन होता है उसकी इक्वेशन यहाँ पर दी गई है। तो जिस तरीके से आपने मेटाबोलाइजेबल एनर्जी वेट के बेसिस पे कैलकुलेट की थी, वैसे ही वेट के बेसिस पे यहाँ पर आप मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो 600 किलो की जो गाय है उसका मेटा जो रिक्वायरमेंट होगा मेंटेनेंस का मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन का, वो लगभग 322 ग्राम प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। वो प्रोटीन जो कि इंटेस्टाइन में पहुँचे इंटैक्ट। मिल्क के लिए लगभग इक्यावन ग्राम metabolisable protein पर केजी ऑफ मिल्क चाहिए होता है। प्रेगनेंसी के लिए छः से सात महीने की प्रेग्नेंट है तो 110 ग्राम, सात से आठ की है तो 145 ग्राम और आठ से नौ महीने की प्रेग्नेंट है तो 180 ग्राम मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन की रिक्वायरमेंट रहती है। फ़ैट की कोई एज सच रिक्वायरमेंट डिफाइंड नहीं है, लेकिन कुछ एनर्जी को बैलेंस करने के लिए हम बाईपास फ़ैट एनिमल को देते हैं या फ़ैट कंटेंट मिल्क में बढ़ाने के लिए बाईपास फ़ैट दिया जाता है। लेकिन टोटल डाइट का पाँच से छः परसेंट फ़ैट, पाँच से छः परसेंट से ज़्यादा फ़ैट नहीं होना चाहिए। और एडिशनल फ़ैट जो आप ऐड करें वो तेल ना मिलाएं कभी भी अपने दाने में, क्योंकि जैसे आपने मक्का मिलाया, मेज़ मिलाया या सोया मिलाया, सरसों की खल है या बिनौले की खल है, बिनौला है, तो उनमें ऑलरेडी कुछ ना कुछ फ़ैट होता है, तो आप अलग से तेल ना मिलाएं। अगर आपको एडिशनल मिलाना है तो आप बाईपास फ़ैट की फॉर्म में उसे मिलाएं।
अब ये कैलकुलेशन है एनिमल की, एनर्जी की कैलकुलेशन है यहाँ पर, और प्रोटीन की कैलकुलेशन है, मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन कितना रहता है। तो यहाँ पर मेटाबोलाइजेबल एनर्जी के यहाँ फॉर्मूले भी लिखे हुए हैं, उसके हिसाब से यहाँ कैलकुलेट करेंगे। तो मेटाबोलाइज मेंटेनेंस के लिए हमें कितनी एनर्जी चाहिए वो हम इससे कैलकुलेट कर लेंगे इस फॉर्मूले से, तो वो कितनी आएगी, लगभग पंद्रह मेगा कैलोरी एनर्जी हमें चाहिए मेंटेनेंस के लिए। मिल्क प्रोडक्शन के लिए one point one two mega calorie per litre चाहिए, और पचास लीटर की अगर मिल्क की रिक्वायरमेंट है, आ, मतलब पचास लीटर मिल्क प्रोड्यूस हो रहा है, तो one point one two into fifty, तो फिफ्टी सिक्स मेगा कैलोरी एनर्जी हमें मिल्क प्रोडक्शन के लिए। हम ये मानते हैं कि एक किलोमीटर गाय दिन में चल लेती है, वो अपने बान में जाती है, मिल्क पार्लर में जाती है, या वहाँ से जो भी वो घूमती है, तो point two four mega calorie उसके लिए भी आ, हम कर लेते हैं। और हाई यील्डिंग काउ है, पचास लीटर दूध प्रोड्यूस कर रही है, तो लगभग दो के जी अर्ली लैक्टेशन में अपना बॉडी वेट भी डेली लूज़ करती है वो। तो six point seven mega calorie per K G energy release होती है एक से। तो टोटल अगर हम देखें तो बॉडी में से कितनी एनर्जी रिलीज़ हो रही है, thirteen point four mega calorie energy release हो रही है। तो जब हम एनर्जी को कैलकुलेट करेंगे तो इतने को माइनस कर देंगे, तो इसका मतलब हमें five fifty seven point eight four mega calorie energy चाहिए उस काउ को जो कि एक मंथ की लैक्टेशन में है, प्रेग्नेंट नहीं है, ना ग्रो कर रही है और पचास लीटर दूध दे रही है। इसी तरीके से मेटाबोलाइजेबल एनर्जी को, प्रोटीन को कैलकुलेट कर लेंगे तो वो कितना आएगा, लगभग अट्ठाईस सौ बहत्तर ग्राम मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन चाहिए। अब यहाँ पर हम ये देखेंगे कि जो एनिमल है उसे हम जो भी अब एनर्जी या कुछ भी देंगे वो टीएमआर की फॉर्म में देंगे, कोई भी चीज़ अलग-अलग नहीं देनी चाहिए हाई यील्डिंग एनिमल्स को, क्योंकि फिर सेलेक्टिव Feeding होने लगती है और एनिमल के अंदर आ, मतलब एसिडोसिस और वो सब कंडीशन होने लगती हैं अगर आप अलग-अलग चीज़ें देंगे, क्योंकि ड्राई मैटर इनटेक भी मैटर करता है। तो टीएमआर की फॉर्म में हम देते हैं। और टीएमआर कैसे बनाते हैं, साइलेज लेंगे सिर्फ और कंसंट्रेट लेंगे, उससे हम बनाएंगे। अब टीएमआर की स्पेसिफिकेशन क्या है वो यहाँ पर बताई गई है। मेटाबोलाइजेबल एनर्जी लगभग अट्ठाईस सौ पिछहत्तर kilo calorie per KG of TMR हो। क्रूड प्रोटीन अट्ठारह तक इसमें लिया जाता है। फैट पाँच से छः परसेंट, एन डी एफ जो रहता है न्यूट्रल डिटर्जेंट फाइबर ह्यूमन की एक्टिविटी के लिए प्रॉपर बहुत ज़रूरी है कि एन डी एफ तीस से चौंतीस परसेंट तक रहे और इफेक्टिव एन डी एफ लगभग पच्चीस परसेंट। इसी तरीके से calcium point six percent, phosphorus point three eight percent, sodium point two three percent, chloride point two percent, potassium. Mineral mixture बहुत ही अच्छी क्वालिटी का mineral mixture आपको यूज़ करना होता है, इसमें हाई डेंसिटी, जिसमें ट्रेस मिनरल्स की हाई डेंसिटी हो। चिलेटेड मिनरल भी चल जाते हैं और नॉन ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, कोई इसमें बहुत उसकी बात नहीं रहती है। विटामिन प्रीमिक्स, विटामिन की बहुत इंपॉर्टेंस है, खासकर विटामिन ए की।
और विटामिन डी की। उसके साथ साथ टॉक्सिन बाइंडर, फिर प्रोबायोटिक एक आपको चाहिए होता है ताकि र्यूमन का एनवायरनमेंट ठीक बना रहे। और एंटीबायोटिक ग्रोथ प्रमोटर भी यूज़ होते हैं, कुछ लोग करते हैं कुछ नहीं करते हैं। एंजाइम्स और बफर्स वगैरह, एल्कलाइज़र्स और ये सब यूज़ होते हैं। तो टोटल एनर्जी हम यहाँ पर किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमें पता है कि हमें 57.84 मेगा कैलोरी एनर्जी एनिमल को रिक्वायर्ड है। तो साइलेज में कितनी एनर्जी होती है, 2.5 मेगा कैलोरी पर केजी उसका ड्राई मैटर बेसिस पे एनर्जी रहती है। 25% ड्राई मैटर यहाँ पे उसका कंसीडर किया गया है। कंसनट्रेट में लगभग बत्तीस सौ पचास किलो कैलोरी या 3.25 मेगा कैलोरी एनर्जी होती है पर केजी बेसिस पे। 90% इसमें ड्राई मैटर रहता है। और ड्राई मैटर इनटेक एक ये वाले एनिमल्स में इस स्टेज में बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। कुछ एनिमल मतलब प्रोड्यूस तो करते हैं लेकिन उनका ड्राई मैटर इनटेक अच्छा नहीं होता है, तो वो कुछ भी करके आपको उसे बढ़ाना होता है, चाहे आप उन्हें मतलब एपेटाइज़र्स दें उनकी भूख बढ़ाने के लिए, कुछ प्रोडक्ट्स आते हैं या फ्लेवर्स आते हैं, कुछ भी करके मतलब आपको उसे बढ़ाना होता है। वो किस तरीके से बढ़ता है उसके लिए एक अलग बिल्कुल टॉपिक की रिक्वायरमेंट है, एक अलग प्रेजेंटेशन की। तो ड्राई मैटर इनटेक लगभग हमें 3.25 बना के रखना पड़ता है। 3 भी अगर आप बना लें तो भी चल जाता है, लेकिन 3.25 एटलीस्ट वो ड्राई मैटर इनटेक अपना एनिमल ले। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा ड्राई मैटर इनटेक होगा उतना एनिमल सस्टेन करेगा हाई प्रोडक्शन को। तो इसका मतलब लगभग साढ़े उन्नीस किलो ड्राई मैटर एनिमल को एक दिन में चाहिए। इस साढ़े उन्नीस किलो का सिक्सटी परसेंट जो होता है वो in the form of concentrate होना चाहिए हमेशा। तो सिक्सटी परसेंट को अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो इलेवन पॉइंट सेवन के जी आएगा वो। तो उस इलेवन पॉइंट सेवन के जी है और कंसनट्रेट की एनर्जी थ्री पॉइंट टू फाइव है, तो टोटल जो थर्टी एट मेगा कैलोरी एनर्जी है वो हमें कंसनट्रेट से मिल जाती है। तो बाकी बची एनर्जी कितनी है वो आ, हमें टोटल चाहिए थी 57.84 या 58 के लगभग। तो बाकी जो 20 किलो कैलोरी एनर्जी है वो हमें साइलेज से मिलती है। तो साइलेज 7.8 के जी साइलेज हम यूज़ करते हैं इसमें, मतलब अगर उसे 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 31 के जी साइलेज की रिक्वायरमेंट रहेगी। 31 के जी साइलेज में लगभग 19.5 मेगा कैलोरी एनर्जी रहती है। तो ये अगर हम टोटल करेंगे तो ये लगभग इतनी बैठेगी जितना हमें रिक्वायर्ड है, 57.84। इसके बाद आता है टोटल मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन। तो हमें कितने प्रोटीन की ज़रूरत है? लगभग अट्ठाईस सौ बहत्तर ग्राम प्रोटीन की ज़रूरत है मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन की। तो टोटल क्रूड प्रोटीन जो हम दे रहे हैं, क्योंकि 11.7।
सेवन के जी तो कंसनट्रेट है, उसके अंदर लगभग हमने इक्कीस परसेंट प्रोटीन रखा है कंसनट्रेट के अंदर। तो कंसनट्रेट से हमारा चौबीस सौ सत्तावन ग्राम प्रोटीन जाएगा, मतलब मेटाबोलाइजेबल जो टोटल क्रूड प्रोटीन जो है वो चौबीस सौ सत्तावन ग्राम जाएगा। साइलेज से टोटल क्रूड प्रोटीन कितना जा रहा है? लगभग 616 ग्राम। तो टोटल क्रूड प्रोटीन जो एनिमल के अंदर पहुंच रहा है वो तीन हज़ार तिहत्तर ग्राम पहुंच रहा है। तो मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन कितना होता है, ये हम सेवेंटी परसेंट मान के चलते हैं क्रूड प्रोटीन का। तो क्रूड प्रोटीन का सेवेंटी परसेंट हो गया इक्कीस सौ इक्यावन ग्राम। तो इक्कीस सौ इक्यावन ग्राम एनिमल के अंदर क्रूड प्रोटीन मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन पहुंच रहा है। तो कितना रह जाता है, और हमें ज़रूरत थी अट्ठाईस सौ बहत्तर ग्राम की, तो अगर हम इसमें से इसे माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा हमें, अट्ठाईस सौ बहत्तर में से इक्कीस सौ इक्यावन को हमने माइनस किया तो सात सौ बीस ग्राम मेटाबोलाइजेबल प्रोटीन की ज़रूरत है। तो ये हम किसकी फॉर्म में देते हैं, ये हम बाईपास प्रोटीन की फॉर्म में देते हैं। तो बाई एडिशनल आपको लगभग एक किलो या पौन किलो के करीब बाईपास प्रोटीन देना पड़ेगा। उसके बाद एनिमल का जो एनर्जी और प्रोटीन है वो बैलेंस हो जाएगा। एक बात इसमें आप ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि एनिमल का ना एनर्जी और प्रोटीन रेशियो नहीं बिगड़ना चाहिए। जितना उसके रिक्वायरमेंट है तो उतना उसे पहुंचना चाहिए, अदरवाइज़ अगर वो बिगड़ता है तो बहुत सारी मेटाबॉलिक प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। मान लीजिए एनर्जी कम है, प्रोटीन ज़्यादा है, तो वो प्रोटीन से एनर्जी बनाने लगेगी, ग्लूकोनियोजेनेसिस शुरू हो जाएगी। ग्लूकोनियोजेनेसिस अगर शुरू होगी तो मैं एनिमल एक डायनेमिक स्टेट में आ जाता है और अपनी मसल्स को वो करने लगता है, मतलब डिज़ोल्व करने लगेगा, क्योंकि बॉडी मतलब स्लाइड होने लगती है दूसरी तरफ अपनी बॉडी के मसल्स को डिज़ोल्व करने के लिए। तो उस वाली कंडीशन में क्या होता है, ब्लड यूरिया नाइट्रोजन बहुत बढ़ जाएगी और आपका एनिमल इनफर्टिलिटी की कंडीशन में भी मतलब चला जाता है कई बार। ऐसे एनिमल में हीट स्ट्रेस के बहुत चांसेस बढ़ जाते हैं। मॉडरेट सी भी अगर गर्मी होगी तो वो हीट स्ट्रेस में आ जाता है एनिमल। तो एनर्जी को बहुत इंपॉर्टेंट है कि एनर्जी और प्रोटीन का रेशो मतलब मेंटेन रहे। भले ही आप कम कर दें दोनों चीज़ें तो एनिमल मतलब ज़्यादा खाएगा, प्रोडक्शन उसका कम हो जाएगा, लेकिन एनिमल मेटाबॉलिकली डिस्टेबल नहीं होगा। अब कंसनट्रेट का जो फॉर्मूलेशन है उसके बारे में थोड़ा सा बात कर लें, उसके अंदर क्या-क्या होना चाहिए। इसे या तो आप परचेज़ कर सकते हैं मार्केट से, अगर मार्केट से परचेज़ कर रहे हैं, बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो ये बनाती हैं, बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज़ हैं, बहुत अच्छे-अच्छे कंसनट्रेट मार्केट में आते हैं, वो ख़रीदे जा सकते हैं और उन्हें यूज़ किया जा सकता है इसी तरीके से। या फिर आप उन्हें अपने आप भी बना सकते हैं घर में। अगर घर में बना रहे हैं तो उसके अंदर आपको ग्रेन्स जो यूज़ होती हैं, ग्रेन्स जो यूज़ होती हैं, मक्का, गेहूँ, राइस, बाजरा, जौ, ये सब यूज़ कर सकते हैं। प्रोटीन सोर्सेज में सोया डीओसी, डीडीजीएस, दोनों कॉर्न डीडीजीएस या राइस डीडीजीएस। राइस डीडीजीएस अगर आप यूज़ करेंगे तो इस बात का ख्याल रहे कि इसमें लाइसिन काफ़ी कम होता है, तो एक लिमिटेड उसमें इसे यूज़ कीजिए। और अगर ये यूज़ कर रहे हैं तो एडिशनल लाइसिन इसमें मिलाना चाहिए अगर ये ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ हो रहा है। इसी तरीके से मस्टर्ड डीओसी आती है, खाली मस्टर्ड भी आती है, ऑयल केक जिसे कहते हैं, तो डीओसी ज़्यादा हाँ ठीक रहती है। बाकी कॉटन सीड केक डीओसी भी है। तो अगर हाई यील्डिंग animals में आप यूज़ कर रहे हैं तो डीओसी को ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिए क्योंकि उनके अंदर प्रोटीन ज़्यादा होता है। और जो यूजुअल फार्मूलेशन होता है कंसनट्रेट का, उसके अंदर लगभग 640 किलो मक्का, 280 किलो सोया डीओसी और 30 किलो फैट, बाकी 50 किलो प्रीमिक्स बनाएंगे तो आपका एक टन ये बन जाएगा। प्रीमिक्स के अंदर मेथियोनिन, लाइसिन, विटामिन, खासकर ADE, minerals, biotin, niacin. Niacin बहुत इंपॉर्टेंट है हाई यील्डिंग animals के लिए। ये ह्यूमन की जो आ, साइकिल होती है वीएफएस जनरेट होने की, उसको बनाए रखने के लिए इसका बहुत इंपॉर्टेंस है। तो ये जब हम डायरेक्टली देते हैं तो मिल्क का जो प्रोडक्शन होता है वो मतलब कि उसकी सस्टेनेबिलिटी को बहुत इम्पैक्ट करता है, उसे सस्टेन बना के रखता है। बायोटिन क्योंकि बहुत ज़रूरी है एनिमल्स के जो जोड़ होते हैं या उसके जो खुर होंगे, हूव्स होंगे, उसकी हेल्थ के लिए, क्योंकि जब हाई ग्रेन डाइट जाती है ना तो बॉडी एसिडिक हो जाती है। वो एसिडिक लैक्टिक एसिड और और जो एसिडिक उसमें कंपाउंड होते हैं वो जाके जोड़ों के ऊपर जमा होने लगते हैं, लिमनेस वगैरह की प्रॉब्लम आने लगती है। तो बायोटिन की ज़रूरत बहुत बढ़ जाती है। इसी तरीके से सोडा बाइकार्ब है, कोटेड कोलिन है फैटी लीवर को रोकने के लिए, एल्कलाइज़र्स हैं कि बॉडी की जो पीएच डाउन हो जाती है उसे ऊपर उठा कर लाते हैं। टॉक्सिन बाइंडर ज़रूरी है क्योंकि जब इतना ज़्यादा ड्राई मैटर इंटेक होगा एनिमल का तो जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो बहुत कंसंट्रेट हो जाते हैं र्यूमन के अंदर। तो टॉक्सिन बाइंडर दोनों तरीके के ज़रूरी होते हैं, इनऑर्गेनिक भी और ऑर्गेनिक भी। तो जो मैंने आपको अभी प्रोबायोटिक एक प्रोडक्ट दिखाया था, ये दो तीन चीज़ों से लेके ये मतलब मैं मेरा खुद का ही डिज़ाइन किया हुआ प्रोडक्ट है, जो कि टॉक्सिन बाइंडर का भी काम करता है, ये प्रोबायोटिक का भी काम करता है और ये एपेटाइज़र का भी काम करता है। ये तीनों चीज़ें मतलब इसकी इम्पैक्ट करता है। और ये ना सिर्फ र्यूमन को हेल्दी रखता है बल्कि इंटेस्टाइन को भी हेल्दी रखता है। इसके रिव्यूज़ मुझे बहुत अच्छे मिले हैं जब मैंने इसका भी ट्रायल किया है। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं एनिमल। इसकी डोज़ बहुत ज़्यादा नहीं है प्रोबायोटिक की, आ, ये डोज़ है इसकी खाली 10 ग्राम पर एनिमल के हिसाब से इसकी डोज़ है, तो आप ट्राई कर सकते हैं।
उसके अलावा एन पी एन यूज़ होते हैं, एंजाइम्स यूज़ होते हैं और कैल्साइट, डी सी पी, सॉल्ट, ये सब आप प्रीमिक्स में आ जाते हैं। इन सबको आप मिक्स कीजिए कंसनट्रेट में और साइलेज को एक मिक्सर में अच्छे से उसका टी एम आर बना लें और वो टी एम आर अपने एनिमल को दिन में दो से तीन बार में दें। एक बार में तो एनिमल इतना नहीं खाएगा, लेकिन जैसे आप उसका टाइम बना लें और जिस टाइम दें आप तो डेली उसी टाइम दें, क्योंकि वो बायोलॉजिकल क्लॉक्स जो होती हैं उसकी भी बहुत इंपॉर्टेंस है। तो दिन के ठंडे समय में दें एनिमल को, उस टाइम कोई स्ट्रेस नहीं होनी चाहिए। और जब आप उसकी मिल्किंग करते हैं तो उस टाइम थोड़ा चोकर वगैरह या जो भी कुछ आप उसे देते हैं तो वो दे सकते हैं। तो अब यहाँ पर ये पांच पॉइंट्स हैं याद रखने वाले, जो आपको ये बताया कि ये इस तरीके से एनिमल का ये फीड हम कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके अलावा ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप इन्हें नहीं फॉलो करेंगे तो आ, मतलब एनिमल को हाई प्रोडक्शन पे सस्टेन रखना थोड़ा मुश्किल रहता है। तो ये हालांकि ये वाले पॉइंट्स मैंने कुछ और वीडियोस में अपनी पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ पे एक बार फिर देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि एनर्जी और प्रोटीन का जो रेशो है उसे टच ना करें बिल्कुल भी। अगर वो टच होता है तो बहुत सारी मेटाबॉलिक प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। उसमें सबसे पहली आती है फैटी लीवर की प्रॉब्लम। और फैटी लीवर में एनिमल का पहले तो प्रोडक्शन डाउन होना शुरू होता है, फिर वो इनफर्टाइल हो जाता है और अगर एक्से मतलब बहुत एक्सेसिव मतलब कंडीशन में पहुंच गया है तो वो डेथ भी हो जाती है, आ, मतलब अचानक से जो एनिमल डाई करते हैं। उसके बाद ट्रांजिशन पीरियड में नेगेटिव डीकैड को मेंटेन करना, उसे बनाए रखना बहुत ज़रूरी है प्री पार्टम पीरियड में, अदरवाइज़ मिल्क फीवर की प्रॉब्लम आ जाती है, प्रोडक्शन तो डाउन हो गई और एनिमल भी उससे इनफर्टिलिटी में पहुंच जाता है और और बहुत सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। डीकैड वाली वीडियो देख सकते हैं आप। उसके बाद एनिमल का जो फ्लूइड रिप्लेसमेंट बहुत ज़रूरी है, जैसे ही वो मतलब काविंग हो जाए तो इलेक्ट्रोलाइट और फ्लूइड से आप उसे रिप्लेस करें ताकि एबोमेसल डिस्प्लेसमेंट की प्रॉब्लम ना आए और एनिमल को एक एनर्जी मिल जाए और वो प्रोडक्शन को मेंटेन करे। एसिडोसिस को बिल्कुल ना बनने दें। अगर एनिमल के अंदर एसिडोसिस होने लगा तो उसकी एपेटाइट चली जाएगी, ड्राई मैटर इनटेक कम हो जाएगा। तो जेनरसली यूज़ करें बफर्स को, एल्कलाइज़र्स को उसे मेंटेन करने में, वरना होगा क्या, लेमनेस आ जाएगी और ड्राई मैटर इनटेक उसका कम हो जाएगा। और डीएमआई ड्राई मैटर इनटेक को किसी भी तरीके से मेंटेन करके रखें। अगर ड्राई मैटर ही अगर कम हो जाएगा, गाय खाएगी नहीं तो वो प्रोड्यूस क्या करेगी, एक हद तक अपनी बॉडी के रिजर्व्स को मोबिलाइज़ करेगी, सूख के बिल्कुल उसकी हड्डियाँ दिखने लगेंगी आपको, और फिर एनिमल की प्रोडक्टिव लाइफ भी ख़त्म हो जाएगी और उसकी फर्टिलिटी वगैरह सब ख़त्म हो जाएगी। तो एनिमल एकदम बिल्कुल बेकार हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें थोड़ी ध्यान में रखें। और भी कुछ पॉइंट्स हैं, लेकिन ये कम से कम इनका तो आप ध्यान रखें जब आप अपनी एनिमल को फीड कराएं। और अगर इस तरीके से फीड कराते हैं तो थोड़ा बहुत आप उसे एनिमल को अपना आ, मतलब अपनी मर्ज़ी के हिसाब से उसका प्रोडक्शन कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन बशर्ते वो अपनी एक मतलब मेंटेनेंस में रहे, वो जितना प्रोडक्शन के लिए बनी है उससे उतना रिक्वायरमेंट के हिसाब से न्यूट्रिएंट्स पहुंचते रहें। तो जो भी हमने पिछले उसमें डिस्कस किया, अगर इन पॉइंट्स को आपने मतलब फॉलो नहीं किया तो शायद उस वाली Feeding से जो बताई गई है इतना फ़ायदा ना हो जितना होना चाहिए। ये वो प्रोडक्ट है। Thank you for watching this video. फिर कोई वीडियो बनाएंगे एक और टॉपिक पर, इम्पोर्टेंट टॉपिक पर। Thank you for watching. Consultation के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में link दिया गया, एक link दिया गया है, उसे क्लिक कर सकते हैं और कांटेक्ट कर सकते हैं।